Hello dear students, welcome to the YouTube channel Deft Education once again. तो स्टूडेंट्स एक बार फिर से आपका स्वागत है इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं दैट अगर आपने application form भरते समय कोई भी मिस्टेक की है तो आप उस मिस्टेक को कैसे करेक्ट कर पाएंगे। neet 2022 की application form जब आप फिल करते हैं तो वहाँ पर आपको काफ़ी सी डिटेल्स जो हैं वो देनी पड़ती हैं, तो आप उसे करेक्ट कर सकते हैं। देखिए आप उसे कैसे करेक्ट करेंगे। एक्चुअली यहाँ पर एक application form में आपको एक क्वायरी का ऑप्शन आता है, तो उस क्वायरी के ऑप्शन में जाकर आप अपनी क्वायरी सबमिट कर सकते हैं। लेकिन आप वेट करें, क्वायरी सबमिट ना करें, बल्कि आप वेट करें करेक्शन विंडो का। आप करेक्शन विंडो का वेट करें, because जैसे ही करेक्शन विंडो ओपन होगा उसमें आपको अपनी सारी डिटेल्स जो है वो आप चेंज कर सकते हैं। कोई भी डिटेल आप चेंज करना चाहें वो आप करेक्शन विंडो में चेंज करने पड़ कर सकते हैं। जैसे काफ़ी से स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने जिनकी कैटेगरी जो है ओबीसी की लिस्ट में नहीं आती थी, लेकिन ओबीसी लिस्ट के अंदर ना आते हुए भी उन्होंने वहाँ पर मेंशन कर दिया है ओबीसी, एनसीएल को मेंशन किया है। लेकिन अगर आपने मेंशन किया है कोई इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। अगर आप इसको ठीक ना भी करेंगे तब भी जो है आप जो है, क्योंकि ये आपको क्या है, ये उन स्टूडेंट्स को ठीक करना चाहिए जो स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे सेंट्रल, सेंट्रल के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, यानी कि ऑल इंडिया कोटा के अंदर जो पार्टिसिपेट करते हैं ना, उनको ये डिटेल्स अगर आज ही चेंज करनी चाहिए, क्योंकि बाद में जब आप सेंट्रल, अ, जो है ऑल इंडिया कोटा पे पार्टिसिपेट करते हैं तो वो इसी बुनियाद पर किया जाता है कि जब आपने फॉर्म फिल किया था तो फॉर्म फिल करते समय आपने किस कैटेगरी को मेंशन किया, अगर आप किससे, अ, ऑल इंडिया कोटा से पार्टिसिपेट करते हैं। लेकिन अगर आप उसको स्टेट के कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए, आप चाहते हैं कि हम स्टेट में पार्टिसिपेट करें, तो ये, ये इस पर डिपेंड नहीं रहता कि आपने फॉर्म फिल करते समय वहाँ पर ओबीसी मेंशन किया है या आपने ओपन मेरिट मेंशन किया है। आपके पास कोई भी कैटेगरी हो, आपके पास ओएससी कैटेगरी हो, आपके पास एएलसी कैटेगरी हो, या पीएसपी कैटेगरी हो, या सीडीपी कैटेगरी हो, या आपके पास जेकेपीएम कैटेगरी हो, या आपके पास एसपी कैटेगरी हो, ये कैटेगरीज आपके पास हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन आप वहां पर ओबीसी मेंशन करें, ओपन मेरिट मेंशन करें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, आप इसको करेक्ट भी कर सकते हैं, अगर आप करेक्ट करना चाहें आप वहां पर ओपन मेरिट रखें। क्या रखें? Open merit. जब करेक्शन विंडो ओपन होगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, तो आप वहां पर ओपन मेरिट सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपने ओपन मेरिट सेलेक्ट किया है या आपने वहां पर ओबीसी मेंशन किया है तो इसमें फिक्र करने की कोई भी बात नहीं है, आपकी फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट की जाएगी। हाँ, लेकिन जब आप, अ, काउंसलिंग के टाइम जो है, काउंसलिंग के टाइम आप वहां पर जो है, अ, अपनी कैटेगरी को मेंशन कर सकते हैं, because counselling के टाइम आपको एक न्यू रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है, वो एक बिल्कुल नई रजिस्ट्रेशन होती है काउंसलिंग के लिए, तो वहां पर आप अपनी कैटेगरी को मेंशन कर पाते हैं। तो अगर आपने ओपन मेरिट सेलेक्ट कर दिया है या आपने ओबीसी सेलेक्ट किया है, ठीक है, आपकी कोई सी भी कैटेगरी हो, आपको इसमें फिक्र करने की कोई बात नहीं है। वो जस्ट एक आपने डेटा प्रोवाइड किया है एनटीए को कि इस कैटेगरी से इतने स्टूडेंट जो हैं वो अपेयर किए थे एग्जामिनेशन के अंदर। अदरवाइज आपकी कोई भी कैटेगरी हो, हाँ, लेकिन अगर आपको किसी और चीज़ के अंदर, जैसे आपके मार्कशीट के अंदर कोई आपने मिस्टेक की है या आपने नेमिंग के अंदर कोई मिस्टेक की है, तो आप उसे करेक्ट ज़रूर करें करेक्शन विंडो के अंदर, और आप इसे भी करेक्ट कर सकते हैं। जैसे अगर आपने ओबीसी वहां पर मेंशन किया, लेकिन आपकी कैटेगरी सेंट्रल लिस्ट के अंदर नहीं आती, तो वहाँ पर आप उसे करेक्ट कर सकते हैं। You have to wait for the correction window, आपको सिर्फ वेट करना है करेक्शन विंडो का, उसके बाद जो है आप इसे करेक्ट कर पाएंगे। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो जो है वो हेल्पफुल लगा होगा। तो अगर हेल्पफुल लगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बिकॉज कोई भी इशू हो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं तो मैं आप उसको रिजॉल्व करके दूंगा। Thanks for watching this video.